हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का HP Study Hub में। हम डिस्कस कर रहे हैं स्टैटिक जीके की एक नई सीरीज़, जिसमें हम देख रहे हैं HPSSC Hamirpur जो प्रीवियस क्वेश्चन पेपर है उसमें जीके सेक्शन को, क्योंकि बहुत से एग्जाम में आपसे जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से क्वेश्चन रिपीट होते रहते हैं, इसीलिए आप इस सीरीज़ के साथ बने रहें। अगर इस सीरीज़ का फर्स्ट पार्ट आपने नहीं देखा है तो उसको जल्दी से देख लें, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ ही अगर चैनल सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो शुरू करते हैं इस लेक्चर में। First question, what does the executive of the Union of India consist of? Bharat के संघ की कार्यपालिका किससे मिलकर बनी होती है? भारत में जो कार्यपालिका होती है वो बनी होती है मिलके राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद के, तो इसलिए इसमें option D all of these हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भारत के राष्ट्रपति को किन आधारों पर महाभियोगित किया जा सकता है? इंपीचमेंट की बात हो रही है, प्रेसिडेंट को, इंडिया के जो प्रेसिडेंट है उनको किन आधारों पे इंपीच किया जा सकता है? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को इंपीच किया जाता है option A for violation of the constitution. अगर राष्ट्रपति संविधान की उल्लंघन, उल्लंघना करते हैं तो उनको उन आधार पे इम्पीच या फिर महाभियोगित किया जा सकता है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें तो आर्टिकल 61 में इम्पीचमेंट की बात हुई है प्रेसिडेंट को, इस आर्टिकल को आप याद रख सकते हैं। महाभियोग की बात हुई है अनुच्छेद इकसठ में। अगला क्वेश्चन है कि भारत के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? Who appoints the chief justice of India? Chief justice of India की अपॉइंटमेंट की बात करें तो उनको अपॉइंट किया जाता है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं वो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को अपॉइंट करते हैं और उन्हें जो पद और गोपनीयता की शपथ भी वो ही दिलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि can a person act as a governor of more than one state? क्या एक व्यक्ति एक से अधिक राज्य के राज्यपाल के रूप में कार्य कर सकते हैं? बिल्कुल हाँ, ए, एक व्यक्ति एक या एक से अधिक राज्य के रा-, कार्यपाल के रूप में कार्य कर सकते हैं, क्योंकि संविधान के जो सातवें संवैधानिक संशोधन 1956 में ये प्रोविज़न रखा गया है कि एक व्यक्ति जो एक या एक से अधिक राज्य के राज्यपाल के रूप में कार्य कर सकते हैं, इसलिए आप इस संवैधानिक संशोधन को भी याद रख सकते हैं, सेवन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1956। अगला क्वेश्चन है who appoints the chief justice of a high court? उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? इससे पहले हमने देखा जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की नियुक्ति वो करते थे प्रेसिडेंट। इसमें ऑप्शन है the governor, the chief justice of India, the president of India या फिर the prime minister of India. जो चीफ जस्टिस होते हैं हाई कोर्ट, उनकी नियुक्ति भी की जाती है भारत के राष्ट्रपति के द्वारा। ये कंसल्ट करते हैं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और साथ में जिस भी राज्य में मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति होनी है वहाँ के राज्यपाल और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के साथ कंसल्ट करने के बाद प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया नियुक्त करते हैं chief justice of high court. और उसके बाद शपथ की अगर बात आए तो chief justice of high court को शपथ दिलाते हैं राज्य के राज्यपाल। इसमें भी कंफ्यूजन आपने नहीं होना है क्योंकि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और chief justice of high court दोनों की नियुक्ति की जाती है प्रेसिडेंट के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के केंद्र शासित प्रदेशों का प्रशासन कौन करता है? Who administer the union territories of India. इसमें एडमिनिस्टर की बात करें तो यूनियन टेरिटरी को किया जाता है राष्ट्रपति संसद के कानूनों द्वारा विनियमित। प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया उनको रेगुलेट करते हैं जो कि लॉ पा, पास होते हैं पार्लियामेंट से। ऑप्शन बी इसमें बिल्कुल सही रहेगा। नेक्स्ट है when the planning commission was set up, योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी? 1950, 61, 1969 या 1947। योजना आयोग की बात करते हैं, इसकी स्थापना हुई थी 15 मार्च 1950 को। तत्कालीन देश के प्रधानमंत्री श्री जवाहरलाल नेहरू जी ने स्थापना की थी योजना आयोग की और इसका हेडक्वार्टर रखा गया था न्यू दिल्ली में। योजना आयोग की बात करें, एक गवर्नमेंट की थिंक टैंक है, ना ही ये संवैधानिक है और ना ही ये स्टैट्यूटरी बॉडी है। एट प्रेजेंट में इसके स्टेटस की बात करें तो इसका नाम बदल के रखा गया है नीति आयोग। नीति आयोग इसका नाम बदला है 1 जनवरी 2015 को। प्रेजेंट में अगर चेयरमैन की बात करें, नीति आयोग के चेयरमैन है प्रधानमंत्री Narendra Modi. Next, which of the following ladies become governor of Indian state. निम्न में से कौन सी महिला भारतीय राज्यों की राज्यपाल बनी? ऑप्शन सरोजिनी नायडू, विजयलक्ष्मी पंडित, राजकुमारी अमृत कौर या फिर इनमें से कोई नहीं। इसमें राइट आंसर होगा सरोजिनी नायडू। सरोजिनी नायडू फर्स्ट फीमेल है जो कि गवर्नर बनी है इंडियन स्टेट की। गवर्नर बनी है उत्तर प्रदेश की है 15 अगस्त 1947 से 2 मार्च 1949 तक। सरोजिनी नायडू इसमें बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है राज्यसभा से related. The Rajya Sabha which is the upper house of the parliament. इसके बारे में पूछा है कि राज्यसभा जो कि संसद का उच्च सदन है, इनमें से कौन सा सही है? ऑप्शन ए, इसकी जो अवधि होती है वो छः वर्ष की होती है, यह एक परमानेंट बॉडी है, इसकी जो अवधि होती है वो चार वर्ष या फिर इसकी अवधि पाँच वर्ष होती है। इसमें राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी, राज्यसभा एक परमानेंट बॉडी है जो कभी भी डिसॉल्व नहीं होती है। ऑप्शन ए की बात करें, has a life of six year, Rajya Sabha की लाइफ छः वर्ष नहीं होती है, जो कि राज्यसभा के जो सांसद होते हैं उनकी लाइफ या फिर उनका टेन्योर छः वर्ष का होता है, इसीलिए इस ऑप्शन के साथ आप कन्फ्यूज़न ना करें। अगर लोकसभा की बात करें, लोकसभा के सांसद उनके टेन्योर पाँच वर्ष होते हैं और ये पाँच वर्ष या इससे पहले डिसॉल्व किए जा सकते हैं, इसीलिए राइट आंसर इसमें रहेगा ऑप्शन बी, राज्यसभा एक परमानेंट बॉडी है जो कभी भी डिसॉल्व नहीं की जा सकती।
अगला क्वेश्चन है कि normally the interval between two session of parliament should not be more than, सामान्यतः जो संसद के दो सत्र होते हैं उनके बीच का जो अंतराल इससे अधिक नहीं होना चाहिए। ऑप्शन तीन महीने, छः महीने, तीस दिन या फिर फोर्टी फाइव डेज। इसमें राइट आंसर रहेगा इनके बीच में जो जो टेन्योर या फिर टाइम छः महीने से अधिक नहीं होना चाहिए जो दो सेशन होते हैं। इसमें ऑप्शन बी सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये इकोनॉमिक्स से रिलेटेड है। इसमें पूछा है कि स्टैगफ्लेशन इज, एक निस्पंद स्फीति क्या है? Inflation with growth, inflation with recession, deflation with growth, deflation followed by inflation. Right answer रहेगा इसमें option B, inflation with recession, मंदी के साथ स्फीति, उसे हम कहते हैं निस्पंद स्फीति या फिर स्टैगफ्लेशन। नेक्स्ट है India's major import consist of, Bharat के जो मुख्य आयात में शामिल है औद्योगिक निर्मित वस्तुएं, कच्चा माल, कृषि उत्पाद या फिर ऑप्शन डी ए और बी। इसमें राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी, जो रॉ मटेरियल्स होते हैं वो है इंडियाज़ मेजर इंपोर्ट, इंडिया के जो मेजर इंपोर्ट में उनको लिया जाता है रॉ मटेरियल को या फिर कच्चे माल को। Next, the Indian budget is divided into, भारतीय बजट विभाजित होता है revenue budget, capital budget, both A and B या फिर नन ऑफ these. इसमें राइट आंसर रहेगा बोथ ए एंड बी, जो भारतीय बजट को विभाजित किया जाता है राजस्व बजट और पूंजी बजट में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है which of the following is not the function of Reserve Bank of India, इनमें से कौन सा कार्य भारतीय रिजर्व बैंक का नहीं है? ऑप्शन करेंसी नोट जारी करना, सरकार की बैंकर, बैंक के लिए बैंकर या फिर उद्योगों के लिए प्रत्यक्ष ऋण देना। इसमें राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, जो giving direct loan to the industries. ये काम जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का नहीं होता है, क्योंकि जो इसके अंडर जो बैंक आते हैं उनके थ्रू ये काम किया जाता है। बाकी जो अदर काम जो ये करेंसी नोट भी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जारी करता है, उसके बाद इसको बैंकर ऑफ गवर्नमेंट भी कहा जाता है। नेक्स्ट इसको banker of the to bank भी किया जाता कहा जाता है। इसलिए ऑप्शन इसमें उद्योगों को प्रत्यक्ष ऋण देने का काम रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का नहीं है, ये काम है बैंकों का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which of the following commodities earn the highest foreign exchange for India, निम्न में से कौन सी वस्तुएं भारत के लिए सर्वाधिक विदेशी विनिमय अर्जित करती है? इसमें राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए, कॉफ़ी और जो टी होती है ये सर्वाधिक विदेशी विनिमय अर्जित करती है भारत को। नेक्स्ट क्वेश्चन कि which of the following measure can not remove poverty, निम्न में से कौन से साधनों द्वारा गरीबी को दूर नहीं किया जा सकता है? Government subsidies, population control, increase in production, equitable distribution. इसमें राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए, जो गवर्नमेंट द्वारा जो अनुदान या फिर सरकारी अनुदान प्रदान किया जाता है इसके द्वारा जो गरीबी को दूर नहीं किया जा सकता है। अदर जो साधन है जैसे जनसंख्या नियंत्रण, उत्पादन में वृद्धि, समानतापूर्ण विवरण, इनके द्वारा जो पॉवर्टी को या फिर गरीबी को कंट्रोल किया जा सकता है।
नेक्स्ट है कि when was the employees provident fund act enacted, कर्मचारी भविष्य निधि अधिनियम कब अधिनियमित हुआ था? इसमें राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी 1952 को जो ईपीएफ एक्ट ये पास किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन कि one of the main sources of income for local bodies is taxes on income, taxes on commodities, taxes on property, taxes on expenditure. स्थानीय निकाय में पूछा है कि उनकी आय का मुख्य स्रोत क्या होता है। उनकी मुख्य आय का स्रोत होता है संपत्ति कर या फिर taxes on property, option C. Next कि which of the following crop can not be cultivated in unirrigated land. निम्न में से वह कौन सी फसल की खेती ऐसी है जो कि असिंचित भूमि पर नहीं की जा सकती है, जहाँ पर सिंचाई नहीं होती है उस क्षेत्र में वो खेती नहीं की जा सकती है। क्या वो गेहूँ है, गन्ना है, बाजरा या फिर मूंगफली है? इसमें राइट आंसर रहेगा जो गन्ना। गन्ना की खेती हम ऐसे अनइरिगेटेड लैंड पे नहीं कर सकते हैं, बाकी अदर जो खेती है उनको अनइरिगेटेड लैंड पे किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक यूटीआई का मुख्य कार्य है? यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया के बारे में पूछा कि इनमें से कौन सा इसका मुख्य कार्य है। इसमें राइट आंसर रहेगा option A, mobilise small saving. जो छोटी बचतें जो होती हैं उनको बढ़ावा देना, ये काम करता है unit trust of India. Unit trust of India की बात करें, एक one of the leader mutual fund है जो कि 1963 में एस्टेब्लिश हुआ था एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which country is named as the cockpit of Europe. किस देश को यूरोप का कॉकपिट कहा जाता है? हंगरी, ऑस्ट्रिया, स्विट्जरलैंड या फिर बेल्जियम। इसमें राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी, बेल्जियम को कहा जाता है कॉकपिट ऑफ यूरोप। नेक्स्ट है कि सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? ब्राइटेस्ट प्लेनेट के बारे में पूछा है कि इनमें से कौन सा सबसे चमकीला ग्रह है। चमकीले ग्रह की अगर बात करें तो शुक्र सबसे ज़्यादा चमकीला ग्रह होता है। नेक्स्ट है कि रिफ्ट वैली is एक विभ्रंश घाटी होती है। विभ्रंश घाटी या फिर रिफ्ट वैली की बात करें वो होती है एक subsidised land leaving a long and narrow opening. एक ऐसी भूमि होती है जिसका मुख लंबा और संकीर्ण होता है, उसे कहते हैं हम रिफ्ट वैली या फिर विभ्रंश घाटी। नेक्स्ट डेल्टा के बारे में पूछा कि डेल्टा क्या होते हैं या फिर नदीमुख भूमि है। इसमें राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। एक डेल्टा की बात करें, एक triangular shape land between its distributaries, एक वितरक नदियों के बीच जो त्रिकोणीय आकार की भूमि होती है उसको कहा जाता है डेल्टा या फिर नदीमुख भूमि। नेक्स्ट पूछा था कि सबसे छोटा दिवस कौन सा होता है। उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन इसमें होता है ऑप्शन सी 22 दिसंबर सबसे छोटा दिन। नेक्स्ट कि what was the former name of Iraq. जो इराक का पुराना नाम इसमें क्या था? इराक का पूरा नाम की बात करें तो मेसोपोटामिया इराक, इराक का पूरा नाम था। ऑप्शन सी इसमें बिल्कुल सही रहेगा। नेक्स्ट में पूछा था कि राशि चक्र एक पट्टा है। राशि चक्र में पूछा है कि राशि चक्र जो होता है वो है बा-, बारह जो नक्षत्रों का या फिर बारह कॉन्स्टेलेशन की एक बेल्ट होती है।
नेक्स्ट से पूछा था समर सोलिस्टिस अकर ऑन, जो कर्क संक्रांति होती है, कर्क संक्रांति के बारे में पूछा था कि कर्क संक्रांति कब होती है, ये होती है 21 जून को। नेक्स्ट कि बर्फ़ की झोंपड़ी जहाँ एस्किमो रहते हैं वह कहलाते हैं, एस्किमो जहाँ पे रहते हैं उस स्थान को या फिर उनकी झोंपड़ी को कहा जाता है इग्लू, इसमें ऑप्शन ए। आगे क्वेश्चन पूछा था कि विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है, जो largest island of the world वो है Greenland. Next, the first open university in India was established at, Bharat की जो प्रथम मुक्त विद्यालय विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित हुआ था? प्रथम जो मुक्त या फिर ओपन यूनिवर्सिटी की बात करें वो स्थापित हुआ था हैदराबाद में, ऑप्शन ए। नेक्स्ट में पूछा है कि हू वर दस्यूज, दस्यूज कौन थे? दस्यु के बारे में पूछा कि दस्यु इनमें से कौन थे। दस्यु की बात करें तो एक ओरिजिनल इनहेबिटेंट है इंडिया के। आगे पूछा था कि बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था। बुद्ध के जन्म की अगर बात करें तो इसमें ऑप्शन डी लुम्बिनी में बुद्ध का जन्म हुआ था। नेक्स्ट की नालंदा विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? नालंदा विश्वविद्यालय की बात करें वो है पटना में, समीप, ऑप्शन बी इसमें सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दीन ए इलाही क्या था? दीन ए इलाही की बात करते हैं, दीन ए इलाही एक अकबर द्वारा शुरू किया एक धार्मिक पथ था, एक रिलीजियस पाथ था, laid down by Akbar. Next question है कि what is meant by Sardeshmukhi, Sardeshmukhi से क्या तात्पर्य है? सरदेशमुखी की बात करें ये एक टैक्स था, इसमें ऑप्शन बी सही रहेगा। Who wrote Ratnavali, Ratnavali किसने लिखी थी? रत्नावली लिखी है हर्ष के द्वारा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन उसमें पूछा था कि महमूद गजनी द्वारा किस वर्ष सोमनाथ मंदिर लूटा गया? महमूद गजनी ने जो सोमनाथ मंदिर गुजरात का लूटा था 1025 ईस्वी में, ऑप्शन सी। नेक्स्ट था कि Raja Rammohan Roy was not associated with, इनमें से किससे जो राजा राममोहन राय एसोसिएटेड नहीं थे? इसमें रीमैरिज जो विधवा पुनर्विवाह इससे भी रिलेटेड थे, सती प्रथा उन्मूलन, अंग्रेजी शिक्षा को बढ़ावा। इसमें ऑप्शन सी संस्कृत शिक्षा से रिलेटेड उनका जो ज़्यादा नहीं था तो इसलिए ऑप्शन सी इसमें सही होगा। नेक्स्ट था शिमला कॉन्फ्रेंस कब हुई थी? शिमला कॉन्फ्रेंस हुई है 1945 में, option A. Next question, the Indus valley seals were most probably, जो सिंधु घाटी की मोहरें अधिकांश संभावित रूप से, ऑप्शन है संपत्ति स्वामित्व को दर्शाती थी, व्यापार विनिमय का तरीका थी, धार्मिक चिन्ह थी, या फिर इनमें से कोई नहीं। सिंधु घाटी की जो मोहरें थी वो संपत्ति स्वामित्व को दर्शाती थी, meant for the signify ownership of property, option A. Next, Brahmanas are books that deals with, ब्राह्मण वे किताबें हैं जो सरोकार रखती हैं, ज्योतिष से, बलिदान के बयान से, जादू टोना से, केवल भगवान की, भगवान को की जाने वाली प्रार्थनाओं से। इसमें ऑप्शन बी बलिदान के विज्ञान से।
नेक्स्ट, बिंबिसार संबंधित था Haryanka dynasty, Harihar dynasty, Girivraj dynasty, Anga dynasty. हाँ, बिंबिसार की अगर बात करें ये थे रिलेटेड हर्यंक डायनेस्टी से या फिर हर्यंक वंश से। नेक्स्ट, बुद्ध को श्रेष्ठ रूप से दर्शाया जा सकता है। ऑप्शन ईश्वरवादी, अज्ञेयवादी, नास्तिक या फिर संसारिक भौतिकवादी। बुद्ध की अगर बात करें उनको दर्शाया जा सकता है अज्ञेयवादी या फिर एंग्वेस्टिक, ऑप्शन बी। नेक्स्ट, निम्न में से किससे, किसने प्रथम आक्रमण करके भारत के उत्तर पश्चिम भाग पर अपना शासन स्थापित किया? इसमें कि किसने जो नॉर्थ वेस्टर्न साइड में अपना जो आधिपत्य स्थापित किया था? ऑप्शन है पार्थियन, कुषाण, स्काथियन या फिर बैक्ट्रियन यूनानी। इसमें ऑप्शन डी जो बैक्ट्रियन यूनानी फर्स्ट वो एक रूलर था जिसने उत्तर पश्चिमी भाग पर अपना शासन स्थापित किया। इसको याद रखें आप, बैक्ट्रियन ग्रीक। नेक्स्ट, कि किसने भगवान को सर्वोच्च सुंदरता से के रूप में दर्शाया है? Who regarded God as supreme beauty? Sufi, Muslim, ईसाई या पारसी। इसमें राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, सूफी जो थे उन्होंने भगवान को एक सर्वोच्च सर्वोच्च सुंदरता के रूप में दर्शाया है। नेक्स्ट, मोहम्मद बिन तुगलक क्यों विफल रहा? मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में पूछा कि वह विफल क्यों रहा। वह एक व्यवहारिक राजा नहीं था क्योंकि he was not a practical states statesman. Next, निम्न में से कौन सा वाद्य यंत्र तुर्क द्वारा भारत में लाया गया? टर्किश पीपल द्वारा जो कौन सा इंस्ट्रूमेंट पूछा गया वो भारत उनके द्वारा लाया गया था। सारंगी, सितार, डमरू या तबला। इसमें राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, सारंगी तुर्कों का एक जो इंस्ट्रूमेंटल था जो भारत लाया गया था। नेक्स्ट है, which was the principal spice growing region in India? Spice growing या फिर मसाला उत्पादन वाला रीजन की बात करें, इसमें ऑप्शन ए मालाबार सबसे ज़्यादा जो स्पाइस या फिर मसाला ग्रो करने वाला क्षेत्र है। नेक्स्ट, मुगल काल के दौरान ज़मींदारी डैश नहीं थी। इसमें वंशागत या फिर हेरिडिटरी, बिक्री योग्य हक, इसमें भूमि का स्वामित्व, रहननामा योग्य। मुगल काल में अगर बात करें तो इसमें ऑप्शन सी भूमि का स्वामित्व, ओनरशिप ऑफ लैंड, ये उसमें ज़मींदारी में नहीं थी। नेक्स्ट, कि हाथी दांत चित्रकारी एक विशिष्टता है। Ivory painting was speciality of Marwar शैली, अलवर शैली, बूंदी शैली या फिर बीकानेर शैली। हाथी दांत की अगर बात करें यह है अलवर शैली से रिलेटेड।
नेक्स्ट, स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम था। स्वामी दयानंद के बारे में पूछा है कि उनका मूल नाम क्या था? उदय शंकर, मूल शंकर, शिव शंकर या फिर देवप्रिया। उनका जो मूल नाम था Mool Shankar, option B. Next, Theosophical Society कहाँ स्थापित हुई? थियोसॉफिकल सोसाइटी के बारे में पूछा कि इनमें से किस जगह पे उसको स्थापित किया गया था? कलकत्ता, न्यूयॉर्क, शिकागो या फिर मद्रास। इसको स्थापित किया गया था न्यूयॉर्क में, ऑप्शन बी। नेक्स्ट, कब बॉम्बे में प्रथम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस बैठक हुई थी? When did the first Indian National Congress meet in Bombay? 1885, 1886, 1847, 1896। इसमें राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, 1885 में जब फर्स्ट सेशन हुआ था इंडियन नेशनल कांग्रेस का, वो हुआ था बॉम्बे में। नेक्स्ट, अभिनव भारत समाज की स्थापना की गई थी। अभिनव भारत जो समाज थे उसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी? रास बिहारी बोस, के टी तेलंग, सावरकर बंधु या फिर लाला लाजपत राय। इसमें राइट आंसर रहेगा सावरकर बंधु, सावरकर ब्रदर के द्वारा अभिनव भारत सोसाइटी की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सी पर्वत श्रेणी कश्मीर घाटी तथा सिंधु घाटी को अलग करती है? शिवालिक पर्वत श्रेणी, पीर पंजाल पर्वत श्रेणी, धौलाधार पर्वत श्रेणी या फिर बृहत हिमालय पर्वत श्रेणी। इसमें राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी, जो ग्रेट हिमालयन रेंज है वो डिवाइड करती है कश्मीर घाटी और सिंधु घाटी को। नेक्स्ट, इलायची पहाड़ियाँ या फिर cardamom hills are also known as Palani पहाड़ियाँ, येलगिरी पहाड़ियाँ, अन्नामलाई पहाड़ियाँ या फिर नीलगिरी पहाड़ियाँ। इसमें राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए, जो कार्डमम हिल्स या फिर इलायची पहाड़ियों को कहा जाता है पलानी पहाड़ियाँ। ऑप्शन ए बिल्कुल सही रहेगा इसमें। नेक्स्ट है, गंगा नदी के दाएं किनारे की सबसे महत्वपूर्ण सहायक नदी है। The most important tributary of the Ganga on its right bank is Yamuna, Ghaghara, Gandak या फिर कोसी। इसमें राइट आंसर है यमुना, जो कि दाएं या फिर ट्रिब्यूटरी है राइट बैंक गंगा की। नेक्स्ट है कि पश्चिम विक्षोभ का निर्माण होता है, जो western disturbance originate over Mediterranean Sea, Indian Ocean, Arabian Sea या फिर बे ऑफ बंगाल। इसमें राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए, जो भूमध्य सागर या फिर मेडिटेरेनियन सी है वो पश्चिम, वहाँ से पश्चिम विक्षोभ या फिर वेस्टर्न डिस्टर्बेंस ओरिजिनेट होता है। नेक्स्ट है, इंडो गंगेटिक मैदान अधिकांशतः बने हैं। जो इंडो गंगेटिक प्लेन जो मोस्टली ये मेडअप बने हैं black soil, alluvial soil, mountain soil या फिर अल्पाइन मेडो सॉइल। जो इंडो गंगेटिक प्लेन वो बने हैं एलुवियल सॉइल के, ऑप्शन बी इसमें बिल्कुल सही रहेगा। इस लेक्चर में लगभग हमने 50 के करीब क्वेश्चन को डिस्कस किया, क्योंकि आपके रिवीजन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, आपके आने वाले एग्जाम में भी इनमें से काफ़ी क्वेश्चन रिपीट हो सकते हैं। इसलिए अगर लेक्चर पसंद आया तो उसको लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। नमस्कार।